हाई दोस्तों कैसे हो मज़े में है वास मज़े में ही हो गए आज 21 ओक्टोबर और सुक्रवार है अभी टाइम हो चुका है तीन बच कर दस मिनिट यूँकर आज मैं अभी लेट निकला हूँ गर से अज सुक्रवार था इसके लिए आज जुम्मा की नमाज होती है तो जुम् साड़े तिन पौने चार बज़े यहां से निकलना है एरपोट के लिए तो उनको एरपोट ड्रॉप करने का है तो अभी मैं उला उबेर मैंने डिवाइस ओन नहीं किया एरपोट जाके ओन करूंगा मैं शुरुवात करते हैं आज के दिन की निकलता हूँ फटा-फट यहा अज में मॉर्णिंग सुबा में तो नहीं निकला लेकिन अज शुक्रवर था तो जुम्मा पढ़ने के बाद में तीन बज़े में निकला हूँ घर से तो मुझे एक प्राइवेट ट्रिप मेरा वटवास ही था प्राइवेट कस्टमर का ट्रिप था उनको साड़े तीन करते हैं देखते हैं इसमें आता है पहला ट्रिप जो भी अपडेट है मैं आपको अपडेट करता हूँ लगे रही है वीडियो में दोस्तों एक और ट्रिप मैंने कंप्लेट कर लिया है एरपोर्ट पर मैंने जो कस्टमर को ड्रॉप किया था उसके बाद तो फिर आता गंटा मैं एरपोर्ट पर बैठा लेकिन कोई ट्रिप मुझे मिल नहीं रहा था तो वहां से मैं फिर इंदिरा ब्रीच के आगे बाट के पास में पहुच गया था बाट पास पहुचने के बाद में एक ट्रिप मुझे मिला चांद खेडा से मूटे रा के पास में चांद खेडा से साउथ बोपल के लिए उसका पेमेट 409 रुपया आया है जो भी है मैं स्क् इद्नस होता है आज लेट नाइट तक जो भी है अपडेट मैं आपको देता रहूंगा तो लगे रही है वीडियो में आगे की अपडेट के लिए मुझे यहां से बोपल से तीन किलोमेटर दूर से को ट्रिप मिल चुकी है वटवा के लिए मैं एक सेप्कर लिए अभी मैं अपडेट है आपको मैं दे रहा हूं बता रहा हूं अभी टाइम हो चुका है आट बच चुके है लगे रही है वीडियो में क्योंकि आज चुप्टी जैसा माहुलता मेरा सुक्करवार के दिन में चुप्टी रखता हूं तो जो मिला हूँ अपना खर्चा पाने का पैसा में अपने घर के पास पहुच चुका हूँ और अब इस टाइम हो चुका है कर 55 मिनिट और मैंने आज का बिदनेस मेरा कुछ 1250 के आसपास का कुछ बिदनेस हुआ है उसमें मैंने कि साड़ी 500 रुपय का CNG डलाया हुए 550 रुपय का CNG डलाया है यूद्के अभी मैंने आते-आते अभी एक CNG, पंपे CNG डला है, भी गाड़ी में CNG तो मेरा फुल ही है, कल भी काम आएगा CNG, आज में दुपेरबाद ही निकला था, साड़े तिन बज़े के आसपा सीद निकला था, इसमें मेरा फर्स्ट ट्रिप तो मैंने 500 रुपे वाला कंप्लेट किया था, जो परसनल मेरा मैंने 4 बुकिंग कमप्लेट किया है, पर मैं मुझे 610 रुपे का एरनिंग हुआ है, ओला में 140 रूपे का एरनिंग हुआ है, और वो मेरा बरसनल ट्रिप का जो एरनिंग था, जो एसा मिला के सबका टोटल करके 1250 का एरनिंग हुआ है और शारी 500 रुपे का CNG लगा है और अभी टाइम हो चुका है घर जाने का आज के लिए इतना ही दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक, सेर, कमेंट और सब्सक्राइब करना मत बुलना गुडबाई मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में